नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए। और मुद्दा है कि क्या मानवाधिकार सिर्फ पत्थरबाजों का ही होता है? वो सुरक्षा बल के जवान जो कि ज़मीन पे संघर्ष कर रहे होते हैं, इनकाउंटर और आतंकवादियों से लोहा ले रहे होते हैं, क्या उनका कोई मानवाधिकार नहीं होता? ये सवाल उठा है और पहुंचा है सुप्रीम कोर्ट तक। और जानते हैं सवाल किसने उठाया है? सैन्य अधिकारियों की दो बच्चियों ने ये सवाल उठाया है और ये सवाल लेकर के सीधे पहुंची है सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे कि जो सुरक्षा बल के जवान kashmir में संघर्ष कर रहे हैं, लोगों को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं, आतंकवादियों से लोहा ले रहे हैं, उनके मानवाधिकार का क्या? पत्थरबाजों के मानवाधिकार के लिए तो अलगाववादी और जो वहाँ उत्पात मचाते हैं वो बहुत शोर मचाते हैं, लेकिन आज तक किसी ने ये मांग नहीं की कि सुरक्षा बल के जो जवान कश्मीरियों को वहाँ पे सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं उनको, उनका भी कोई मानवाधिकार होता है और उसके लिए भी नीति बनाने की ज़रूरत है। ये दो बच्चे जो सैन्य अधिकारियों के पहुँची हैं, इनका नाम है प्रीति केदार गोखले और काजल मिश्रा। इनके पिता सेना में हैं। इन्होंने जो सवाल रखा है वो काफ़ी मतलब सोचने के लिए मजबूर कर रहा है कि सुप्रीम कोर्ट केंद्र सरकार को निर्देश दे कि वो नीति बनाए सुरक्षा बलों के, सेना के कर्मचारियों के और जो जवान हैं वो जो ज़मीन पर लड़ रहे हैं उनके मानवाधिकार को लेकर के। दरअसल ये सवाल इसलिए उठा है कि अक्सर जम्मू kashmir से ये खबर आती है कि जब भी कोई संघर्ष हुआ आतंकवादियों से सेना के जवानों ने या वहाँ के स्थानीय पुलिस ने या पैरामिलिट्री फोर्स ने जब लोहा लिया तो वहाँ पे पत्थरबाज आ जाते हैं और पत्थरबाजी होने लगती है। उसमें यदि सेल्फ डिफेंस में ये जवान कोई कदम उठाते हैं, गोली चलाते हैं या वाटर कैनन चलाते हैं या लाठी चार्ज करते हैं तो फिर मानवाधिकार का मुद्दा उठता है। एक और ख़ास बात का जिक्र हुआ है जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है तो कि जम्मू kashmir की पूर्व मुख्यमंत्री ने 9760 पत्थरबाजों से मुकदमा सिर्फ इसलिए वापस करने की थी कि उन्होंने पहली बार उनके खिलाफ ये पहला मामला है, तो उनका, उनका, उनकी गलती आपको ये दिख रही है कि उनका पहला मामला है, लिहाजा उनसे मामले वापस कर दिए जाए, उनके मानवाधिकार का ध्यान रखा जाए। और जो सुरक्षाकर्मी शहीद हो जाते हैं उनको कौन देखेगा? वो जो सुरक्षाकर्मी संघर्ष करके अपंग हो जाते हैं, अपाहिज होता है, हो जाते हैं, उनको कौन देखेगा? जो सुरक्षाकर्मी गोली खाते हैं उनका भी कोई मानवाधिकार होता है क्या? ये सवाल उठाया। इस पर सुप्रीम कोर्ट जो दो जजों की बेंच है, चीफ जस्टिस रंजन गोगोई और Sanjiv Khanna की बेंच ने इस पे जो है केंद्र सरकार, जम्मू kashmir सरकार, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को और रक्षा मंत्रालय को नोटिस जारी किया है। एक और ख़ास बात, पिछले साल संयुक्त राष्ट्र संघ का जो एक अलग से आयोग होता है उसने मानवाधिकार को लेकर के एक रिपोर्ट जारी की थी। उसके बाद अलगाववादी नेताओं ने बाकायदे जो है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में अर्जी लगा करके कहा था कि एक स्वतंत्र आयोग की गठित करके और जम्मू kashmir में होने वाले मानवाधिकार आयोग, मानवाधिकार के उल्लंघन की जांच कराई जाए। तो वहाँ पे उनकी बात सुनी गई, जिसको लेकर के भारत सरकार ने अप्रसन्नता भी जाहिर की थी, नाराजगी जाहिर की थी, लेकिन इन जवानों को लेकर के अभी तक किसी ने न तो आवाज़ उठाई और न ही केंद्र सरकार या प्रदेश सरकार ने कोई नीति बनाई। लिहाजा दो लड़कियों को आगे आना आगे आना पड़ा और वो इस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट पहुंची हैं। एक और खास बात है कि सुप्रीम कोर्ट में एक एक करके वो सारे मामले आ रहे हैं, चाहे अनुच्छेद पैंतीस ए का मामला हो, चाहे अनुच्छेद थ्री सेवन जीरो का मसला हो, चाहे उरी और पुलवामा हमले का मसला हो, ये भी मामला पहुंच गया है सुप्रीम कोर्ट की। अलग से इसकी जो है किसी रिटायर्ड जज के नेतृत्व में जो है इसकी जांच कराई जाए कि किस तरह से अलगाववादी वहां पे आतंकवादियों की मदद करते हैं। तो लगभग एक एक करके सारे मामले सुप्रीम कोर्ट में पहुंच रहे हैं। ये भी मामला पहुंचा है जवानों के, सुरक्षाकर्मियों के, सेना के अधिकारियों और कर्मचारियों के मानवाधिकार रक्षा की। अब देखते हैं कि इसमें केंद्र सरकार, प्रदेश सरकार, डिफेंस मिनिस्ट्री क्या जवाब देती है और सुप्रीम कोर्ट का क्या स्टैंड रहता है। बहरहाल इन बच्चियों ने ये सोचने को मजबूर कर दिया है कि उन सुरक्षा बल के जवानों के बारे में सोचिए जो कि ज़मीन पे संघर्ष कर रहे हैं। तो जो भी इसमें अपडेट होगा हम आपको आगे बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा करके अपना सजेशन जरूर दें। Thank you.